जबनेट तो कि यह व्र्ल्र ससेंटेंबल सुमट से रिलेटेट है है कि रिसेंटवी प्राइक यह अट्रे ए-डर्रेस दिया का कि किया है और किसके द्वारा यह औरनाइज क्या जाता है तो वाइज सस्टेनेबल डिवलप्पेंट सम्भी टेरी के द्वारा औरनाइज क्या जाता है टेरी क्या है टेरी का पूल फॉर्ण होता है दा इनर्जी एंड रिसर्ज इंस्टूट इसकी अफ्थाक्न 1971 में की गए थी और 2003 में इसका नाम चेंज करके यह रखाने है था दा इनर्जी एंड रिसर्ज इस्टूट और इसका हिट्वार्टन का है डेली में ठीक है तो टेरी के द्वारा सब्सक्राइब और वर्ड में यह पहला ऐसा सम्मिट है जो किसी डेवलापिंग कंट्री के दौरा और इंडिया के दौरा और बाकि आप देखेंगे जितने भी ग्लोबल इशू पे जितने भी समिट होते हैं वह यूरूपें कंट्री या विश्टन कंट्री के दौरा और कहना है कि लेकिंगे अब इसी संविट है पहला चैशीं देवलापिंग के दौरा करणों भी शेमीट के नाम से जाना जाता था सब्सक्राइब को यह अब यहां पर देखेंगे इसका लच्छ क्या है इसका लच्छ है सब्सक्राइब को प्रमोट करना सब्सक्राइब को पूरा करना साथी साथ जो भविष्य में आने वाले जेनरेशन जो फ्यूचर जेनरेशन उनके लिए भी कुछ सेव करना ठीक है मतलब अपनी ज़रूरतों को पूरा करते हुए भविष्य में आने वाले जेनरेशन के लिए भी कुछ सेव करना ताकि उन्हें दिक्कत ना हो और ब्रंट्लेंड ब्रंट्लेंड कमिशन के रिपोर्ट के अलसा अगर इसके डिफिनिशन को देखें तो ब्रंट्लेंड क कमिशन ऑरणाज किया गया था वर अपने रिपोर्ट में अपने डिफाइन के अरसार्ट्लेंड के में सब्सक्राइब डिबल्लप्मेंट को डिफाइन के तो यह एफनेबन डिफियोग सब्सक्राइब और एबिलिटी और फ्यूचर जेरेशन तो मेट देर ओन नेट्स तिक है यारी हमें बर्दमान पर अपनी जुरुतों को पुड़ा करना है वी है तो फुल्फिल आवर नीट्स तिक है प्रजेंट नीट्स बट्ट वी आल्सो है तो से फोर आवर फ्यूचर जेरेशन जरुचर जता फोर है यह जरुचर जोसकते हैं अगर हम उसका इस्तेमाल नहीं करें तो कया होगा होगा? रिसोर्स सक्कुन हो सकता और हमारे फ्यूचर जनेरेशन को इससे दिक्कत आ सकती है तो इसमें जरूरी है कि हमारे जो भी रिशोर्स है उसका हम जूडीशियल तरीके से हम उसका इसने ज़ूचर गड़े ताकि फ्यूचर जनेरेशन के लिए बचा से के और सबसे में करेंड में प्राइब को इस तो यह सारे हमारे रिसोर्स होते हैं रिषोर्स दो तरह के हो सकते हैं तो प्रीजर चीजें होती है जो नीचर के द्वारा हमें दिया लिए है तो इन्वार्मेंट को प्रोट करता है अब इस सब्मिट में इंडिया क्या स्टेट है मतलब इंडिया अपनी तरफ से क्या चाहता है तो सब्से पहला है एक्यूटेबल एक्सेस तुद यानी सब्से इंडिया क्या है एक्सेस तू सब्सेबल इंडिया लोगों को के पास प्रोटोड होना चाहिए जाहिए यहांतों किसी तरह का इनरजी जैसे कि को को खिँक के लिए लुग पास जैसे कि कोईले बनाते हैं Alors हम लोल रख कर रहे हैं कोगिंग के लिए वह सब लोग के पास एकवली पहुचे हैं चैसे कि कोखिंग कर g.ch बटेज़ कर पाते हैं तो इसके लिए इंडिया के वीजन है कि एक्विटिम इनर्जी एक्षिस टुदब वूर मतलब गरीमों के पास भी पहुँच होना चाहेगे इंडर गमेंड कई साले स्कंट चला है इसमें से इंपॉर्टेंटन स्केम्स हैं पहला है उज्ञोला योजना आपने सुना होगा कि पीछले साल या दो दिन साल पहले उज्ञोला योजना का भंसत्र था फ्री में LPG गैस कनेक्शन प्रवाइड करना खासकर रूरल एडियास में ताकि जो रूरल एडियास के पूर है वो भी एनर्जी तक उनकी पहुंच बढ़े तो इसमें लगबद 8 करोर मैलाओं को खासकर मैलाओं को यह गैस का कनेक्शन दिया गया था ठीक है फ्री में और अब युजला उजला टू में क्या करें कि सलिंडर के सांसा गैस चुला भी दे रहें प्रवाइड करें गैस कनेक्शन दिया लिया था फर्स्ट पार्ट में फ्री गैस करें आप जब लेने जाएंगे तो आपको पैसा लगता है गैस करेंशन का तो उजला वन यह जो नहां तो रूरर एलिया में उन्हें फ्री गैस के निक्शन प्रवाइड किया गया था ताकि उनका एकसेस है एनरजी के वो पढ़ें उजला टू में क्या किया गया है कि अब सिलेंडर के साथ-साथ उन्हें गैस चुला वह भी प्रवाइड किया जाना है तो इस तरह युजला य दूसरा युजना है प्यम कुशुम युजना प्यम कुशुम में क्या पूविजन से जो भी फार्मर आपने देखा होगा गाहों में कि हम लोग बोर्वेल सुना होगा या पीटर जो चलाते हैं जिससे हम पानी को अंडर गांट से पानी निकालते हैं और उसको इरिगेशन के रुप में यूज करते हैं गाहों में ऐसा ही होता है दीजल का यूज करते हैं तो इस लिए लोकने के लिए प्रेंडली नहीं और साती साय इसे क्या है गाश्यटों अको कफे सबस्टिदी देना पड़ता है घ्र वामर से हो उस्सको निकलिए गयमने पूशूर योजना स आपस ही चलेगा जो पंप चलेगा तो इसके लिए इसमें क्या प्रविजन है कि जो भी फार्मर्स होगे अपने खेत में या खेत के आप पास वह सोलर पैनल लगाएंगे ठीक है सोलर सिस्टम डेवलप करेंगे वहां पे अपने खेत में और उस एनरजी का यूज करके सोलर ए यह को विजन है कि जो भी एक्स्ट्रा एलेक्रिश्टी उच्पास बचेगा वह उसको सेल कर सकते हैं घ्रिड में तो प्रॉशम में क्या है कि सोलर इंगें लगा एं फिर प्स्रीशान आपके रहा है तो पॉंड पे क्या करेंगा वह उस से एलेक्रिशिटिटी से वह अपना जो उनका रिक्वार्मेंट है वह पूड़ा करेगा और जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्री बचेगा वह उसे सेल कर सकता है तो यहां पर आप इन दोनों योजनां को जोड़ी डिसकस करेंगे अपने आंसर में कि यह इंपोर्डेंट योजना है और इस योजना के द्व कि आपको पता है कि डिव्लोप्ट के लिए इनर्जी का काम ने कर सकतें खुच्रीपिटी कर रहे हैं कि इनजी की सेथे और आपका इंडिया का है दूसरा है रेडियूशिंट एमिशन को रेडियूश करना अब एमिशन को रेडियूश करने के क्यों जब रहते हैं एमिशन का मतलब किसका एमिशन करना यह ऐसा क्यों करने सब्सक्राइब करना क्यों ज्यूंकि नेचर को कंजर्ब करें तो जब हम जब हम एमिशन बढ़ेगा तो क्या होगा जो है नेचर जो है नेचर जो रिसोर्स है वह डिग्रेड होगी और फ्यूचर जनेरेशन के लिए वह एफलेबल नहीं रहें जाहें यह दूसरे जो भी चीज़े फ्लोरा एंफॉना तो दूसरा जो वीज़न है इंडिया का यह संबिट में वह है रेडियूशिं एमिशन और उसके लिए इंडिया रेक काई सारी कदम उठाए है ना जैसे है उजावा यह उजाला क्या है उजाला है उजाला में क्या है LED बल्ब को डिस्ट्रूट करना है आपको बता है कि LED क्या होता है एक सेमी कंडेंटर डिवाइस है जिसके थूँ लाइट पोड्यूश करते हैं उसमें क्या होता है LED इस मोर एफिशिंट थैन अधर कंवेंशन बल्ब्स हम पहले यूज़ करते थे पीला जो कलर देजा था उससे कहीं ज्यादा एफिशिंट होता है LED तो एक तरफ क्या कर रह है ठीक है दूसरी तरह क्या कर रहा है हम एनर्जी को एफिशिंट बना रहें अब इससे एमिशन कैसे रूखेगा LED को डिस्ट्रीट करने से एमिशन कैसे रूखेगा इससे में कम बढ़ करेंगे हमें कम एनर्जी के पड़ेगी LED जलाएंगे तो और जितना रिकार्मेंट होगा उसी तरह का प्रोडेक्शन होगा तो प्रोडेक्शन भी कम हो जाएगा क्योंकि एलेक्शिटी प्रोडिशन में इंडिया में मैक्सम थर्मन पावर प्लांट से बेडिन की पोडिशन होता है है मनों को का इस्तेमाल करते है तो जितना हम कम इस्तेमाल करेंगे या जितना जादा सब्सक्राइब करना खासकर पूर्स को जिनके पास अच्छावा युदना के तायर बहुत सब्सक्राइब अंडिया की आपके गुसल और के ऊंडिया को एक की इन्डिया को सकते हैं अब यह क्या परपस है है आपको अब्सक्राइब कहने का क्या मतलब है हमारी जितनी में एक्नुमिक कि अधिविटी होगी वह हाइडोजन वहीं यानि जो हमारे एनर्टी का में वह हाइडोजन होगा हाइडोजन को हमें यूज करना है यह है परपस मारा है अभी तक ऐसा पॉसिबल नहीं हो पा रहा है क्योंकि हमारे पास टेखनिक की कमी है बड़ हम इस पर काम कर रहे हैं कि हाइडोजन को ऐसे फ्यूल यूज करेंगे क्योंकि यह लेस एमिशन होता है जीरो एमिशन में कुछ भी एमिशन रात्ट है हाइडोजन जना फ्यूल के रूप में यूज होता है इसमें जीरो एमिशन होता है ब्यंकि हाडोजन वह काफी डिफिकल्ट टास्क है उसके लिए हम differenti पेड़ है तुह है ओर वेहेकर्स को चला सकते हैं किसी भी डियोगास को चला सकते हैं तो वहाँ पर हमारा रिवार्मेंट य स्विठी का कुछे ही का हाइडर्जें हाँाल को फ्य nueve च्खड़न को रूप हुज करना आप कोई हों ऐसा जगर जहां पिक्ष दिनों तरब पाणी जमा हो उसे वेट लेटएंट करते है लेटलेंट डॉट लेक हो इसे क्या निलेटलेंट और जिसे राश है अब तो, मैं तो रामसार कॉनीशन हुआ था 1971 में उसमें क्या था वेटलेंड को रि until पर किक सरा इप्र हुसे धोधिन है जो जो बाइवर्सिटी पॉइंट व्यू से काफी इंपोड़ेब्ड है जनरली यह वेट लैंड नी होता है वह काफी बाइवर्सिटी विच होता है ठीक है उसके बहुत सारे फ्लोरा और फॉना होते हैं यानि वेट लैंड को हम अगर तंजर करेंगे तो हम अपने पानी है वहा यानि पॉधा और जानवर दोनों काफी उनकी डाइवर्सिटी काफी जादा होगी विवित्ता काफी जादा होगी वेट लैंग को प्रक्राइं के मफस्द क्या है वाइटू सेटी को कंजर्व कर लिकर तो नहीं है तो आप लगद 40x 49 रामसा साइट से आहिए इंडिया के है कि यह थे कि एना के द्वरावार कि यह वर्ट के इरदेंज सब्सक्राइब कर लो है कि वसे से इस इंडीया में को इंगा है हुल्ड के वह पोर्ट गडड़ लेड़ेनग हमरा मुस्त इंपोड़ेंग मोश्यक और बेड़नाइंट final कि अ यह तो थर्ड पॉइंट है हमारा सस्टेनेबल डेवलप्मेंट को प्रमोट करना है जब वेटलेंट को प्रमोट करेंगे तो वाइड़िस्टी को प्रमेट करने और बायोडार्शिटी ही नीचर को मेंटेन रखता है जो हमारा फूट साइकल है कारवन साइकल है नाइड्रोजन साइकल है उसको को मेंटेन करता है जितना डाइवर्स होगा जितना उस फूट बेल में जितने कंपोनेंट होंगे है उतना ही जागा हमारा नीचर कंजर्व रहेगा और नीचर कंजर्व रहेगा तो रिसोर्स कंजर सब्सक्राइब करें कि चौथा हमारा विजल है इंडिया का वर्ल सब्सक्राइबल डिवलप्पेंट में वह है अभी इंडिया का इंडिया के जो लैंड है उनका हाई हो रहा है मतलब उनकी फटलीटी बहुत ही तेजी से कम होती जारी है इंडिया में जो लैंड है उनकी फटलीटी काफी तेजी से खत्र होते हैं डिग्रेडेशन क्या होता है डिग्रेडेशन अब जो फटलेट है वो तीरे तीरे में अधर हो हें टिक है डिस आपनते हो रहे है उनकी फटलीटी खतम होती जारी है पुरुम वरणा भतलती जारी है ठीक है उसी को कहा जाता है डिर्पलेशन लेंडिया गिशन तो हमें कहाणृट्ट बाने है तो कई सारे तरीके हैं फटलीटी बराने के हम चैमिकल फटलाइजर को कम करें और यह ज्यादा प्रमोट करें जैसे इसलिए और निक फार्मिक की बात की जारे हैं अब हमारा फास्ट और पुरी अर्पुरा स्टेट ही और इसलिए नहीं होता है ट्रेडिशनल मेथड से वह वार यह सारी चीज़ों का यूज करके फार्मिक ही जाती है उसी तरह कई सारे विलेज को और इक बिलेज के रूपे डिकलेर के रहा है बिहार में भी एक बिलेज है और इनिक बिलेज नाम याद नहीं है आपके ठीक है नालंदा दिस्टिक में हो तो इस तरह से हम क्या कर रहे है कि लैंड को रिजनेट कर रहे है और भी कही तरीके से लैंड पे जो फार्मिक का तरीका है उसके कारदी लैंड इंग्रेडेट होता है पार्मर्स को पता नहीं होता है कि किस तरह का काम करना है किस तरह का लैंड कैसे हमें पार्मिक करनी है कि उसकी वर्वकता बची रहे उसकी फटलीटी बची रहे ठीक है उसका नुट्रियेंस खत ना हो इसका सबसे अच्छा तरीका है किया है साइक उसको कहते हैं मिक्स्ट फार्मिंग या एग्रोफॉरेस्टी मैंने बताया था या फिर आ क्या करना मतलब एक ही तरह का प्रॉप नहीं करना प्रॉपिंग पैटर्न को चेंज करना है जैसे कि हमने एक टाइम अगर गेहूं घ्या नहान हो गाया तो उसके बाद कुछ दिनों के लिए हम वहां पे पलसे सुगाएंगे ताकि नाटोजन फिक्सेशन हो वहां पे तो इस इस तरह का हम मिंटर यूज करके हम लैंड को बचा सकते हैं और अभी तरह इंडिया के एफ़र्ट के दौरा अभी तरह 11.5 million hectare लैंड को रिया स्टोर किया जा चुका है जो रिंड्रेइड हो चुके थे उनको रिया स्टोर किया जा चुका है क्च्छी लैंड को डालते हैं लेखिन है वह उसकी औरवाडता खतम होई है उसके ये खत्म होगा है एंड्र उस लैंड करेंड लग सबस्ट्राव को यूज करें कर बाद दर बाद एक तरह तरह का रिंद बिद्या इसकी आश्चीब गर्ल्टिस पर इसक लेख ट्याशीं तुसको यूजट करने लाइक हीन बचाई उसको ऊसटाना और लेंट मीरेंट हो चुका है करना है लुछ करने के कि का एक करें तो पूरे वर्ल्ट को इससे एफेक्ट होगा तो हमें एक लेट होकर एफ़र्ट लगाने की जुवत नहीं है हमें कहांता है कोडिनेट होकर मतलब सारे कंट्री मिलका चाहे वो डेवलबिंग हो चाहे डेवलब्ट हो समी मिलकर इसके काम करें करें पूंसी कसेटिक के तार इंडिया और फ्रांस ने मिलकर इंटरनेशन इसे स्टोलरardeलन रहा है वीतन रॉब प्रोपिक्स केंद्धिनल्यू दान्रा कशिद्च कंभिल्म शुर्ण का इस में प्रोटय में कंषश हुदा है प्रोषता है और वैसे कंट्रीज को मिला रहा है क्या मिला है इंटर्डेशनल सोलर एलाइज हो रहा है जिसका है पॉर्टर कुर्णा हुआ हुआ